क्या आपने कभी इस तरह के सात रंगों से बनी आकृति को आसमान में देखा है? इन सात रंगों से बनी आकृति को आप क्या कहते हैं? आसमान में यह सात रंग बारिश के मौसम में दिखाई देते हैं, जिसे हम इंद्रधनुष कहते हैं। अब सवाल यह है कि इंद्रधनुष होता क्या है और यह बनता कैसे है? जब सूर्य की किरणें बारिश की बूंदों पर गिरती है तो यह सात रंग की एक आकृति हमें दिखाई देती है, जिसे हम इंद्रधनुष कहते हैं। अगर आपने ध्यान दिया हो तो पाया होगा कि इंद्रधनुष बारिश के दिनों में ही बनता है। ऐसा होता क्यों है? बारिश के मौसम में जब श्वेत प्रकाश पानी की बूंदों पर गिरता है तो श्वेत प्रकाश अपरिवर्तित हो जाता है। श्वेत प्रकाश सात रंगों में विभाजित हो जाता है, इसलिए आकाश में इंद्रधनुष बनता है। जब श्वेत प्रकाश कांच के प्रिज्म से गुजरता है तो यह समान घटना वहाँ भी होती है। यह कुछ इस प्रकार दिखती है। श्वेत प्रकाश का सात रंगों में विभाजन होने को श्वेत प्रकाश का विक्षेपण कहते हैं। यह सात रंग हैं बैंगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल। हम इन सात रंगों को विबग्योर के माध्यम से याद रख सकते हैं। इन रंगों को सम्मिलित रूप में श्वेत प्रकाश का स्पेक्ट्रम कहते हैं। क्या आपने कभी ऐसा सोचा है कि श्वेत प्रकाश सात रंगों में ही क्यों विभाजित होता है? चलिए हम प्रिज्म की सतह पर लाल प्रकाश को आपतित करते हैं। कांच के प्रिज्म में लाल प्रकाश की गति कम हो जाती है, इसलिए यह अभिलंब की तरफ़ मुड़ जाएगा। जब लाल प्रकाश प्रिज्म से बाहर आता है तो इसकी गति बढ़ जाती है, इसलिए यह अभिलंब से दूर हो जाती है। यदि हम अलग-अलग रंगों के प्रकाश को प्रिज्म पर आपतित करते हैं तो प्रिज्म में उनकी गति अलग-अलग होगी। हम जानते हैं कि श्वेत प्रकाश सात रंगों से मिलकर बना होता है। जब श्वेत प्रकाश हवा से गुजरता है तो सातों रंगों की गति समान होती है, इसलिए प्रकाश हमें श्वेत दिखाई देता है। किंतु प्रिज्म में इन सातों रंगों की गति अलग-अलग हो जाती है, इसलिए ये सातों रंग एक साथ नहीं चल पाते हैं और श्वेत प्रकाश सात रंगों में विभाजित हो जाता है। लाल प्रकाश प्रिज्म में कम मुड़ता है क्योंकि लाल प्रकाश की गति प्रिज्म में अधिक होती है।
बैंगनी रंग ज़्यादा मुड़ता है क्योंकि बैंगनी रंग की गति प्रिज्म में कम होती है। क्या आपने सोचा है कि अगर हम एक प्रिज्म के सामने दूसरा उल्टा प्रिज्म रखेंगे तो क्या होगा? वीडियो को रोकें और अपने सहपाठी के साथ चर्चा करें। हम जानते हैं कि जब प्रकाश पहले प्रिज्म पर आपतित होता है तो अपवर्तन के बाद श्वेत प्रकाश सात रंगों में विभाजित हो जाता है। अब यह सातों रंग उल्टे प्रिज्म पर आपतित होते हैं। दूसरे प्रिज्म से अपवर्तन के बाद सातों रंग सम्मिलित हो जाते हैं और उल्टे प्रिज्म से श्वेत प्रकाश निर्गत होता है। चलिए एक बार दोहरा लेते हैं कि हमने इस टॉपिक में क्या-क्या पढ़ा। हमने पढ़ा, जब श्वेत प्रकाश कांच के प्रिज्म से गुजरता है तो यह सात रंगों में विभाजित हो जाता है। यह सात रंग विबग्योर है, जिसे हम श्वेत प्रकाश का स्पेक्ट्रम कहते हैं। जब श्वेत प्रकाश दो एक दूसरे से उल्टे प्रिज्म से गुजरता है तो निर्गत प्रकाश श्वेत होता है। कृपया इसे अपने कॉपी में नोट कर लें।